नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। आज की सबसे बड़ी खबर, कानपुर हत्याकांड का मुख्य आरोपी विकास दुबे आज सुबह साढ़े सात बजे एनकाउंटर में मारा गया। उत्तर प्रदेश के मोस्ट वांटेड अपराधी विकास दुबे को मार गिराया गया। कानपुर के बिकरू गांव में 2 जुलाई को 8 पुलिसकर्मियों की हत्या के मामले में यह बड़ी कार्यवाही की गई है। विकास दुबे पर 5 लाख का इनाम था। पुलिस की माने तो उज्जैन से कानपुर लाते समय विकास दुबे ने भागने की कोशिश की। इस दौरान एनकाउंटर हुआ और वह मारा गया। विकास दुबे के एनकाउंटर को लेकर कानपुर पुलिस की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि 5 लाख के इनामी विकास दुबे को उज्जैन से गिरफ्तार किए जाने के बाद पुलिस और एसटीएफ टीम आज 10 जुलाई को कानपुर नगर ला रही थी। कानपुर नगर भोते के पास पुलिस की गाड़ी दुर्घटनाग्रस्त होकर पलट गई। विकास दुबे और पुलिसकर्मी घायल हो गए। इस दौरान विकास दुबे ने घायल पुलिसकर्मी की पिस्टल छीनकर भागने की कोशिश की। पुलिस टीम द्वारा पीछा कर उसे घेर कर आत्मसमर्पण करने के लिए कहा गया, लेकिन वह नहीं माना और पुलिस टीम पर फायर करने लगा। पुलिस ने जवाबी फायरिंग की। इस दौरान विकास दुबे घायल हो गया। उसे सीने में और कमर में 2 गोली लगी है। बाद में उसे अस्पताल ले जाया गया, जहां विकास दुबे को सात बजकर पचपन मिनट पर मृत घोषित कर दिया गया। विकास के शव को बकायदा पर्ची लगाकर पैक कर दिया गया है। विकास के शव से कोरोना की जांच के लिए सैंपल भी ले लिए गए हैं। अब कोरोना की रिपोर्ट आने के बाद आगे की कार्यवाही होगी। दरअसल विकास का एक गुर्गा कोरोना पॉजिटिव मिला था। इसके बाद विकास की भी कोरोना जांच करवाई जा रही है। बता दें कि विकास को गुरुवार को उज्जैन के महाकाल मंदिर से गिरफ्तार किया गया था। फिलहाल हादसे को लेकर यूपी एसटीएफ के अफसर अभी कुछ बोलने से बच रहे हैं। माना जा रहा है कि तेज बारिश की वजह से गाड़ी पलट गई। एनकाउंटर में एसटीएफ के 4 जवान घायल हुए हैं। बताते चले कि विकास दुबे को गुरुवार को सुबह उज्जैन मंदिर में करीब 9 बजे गिरफ्तार किया गया था। डरा हुआ हिस्ट्री शीटर गिरफ्तारी के वक्त चिल्ला रहा था कि मैं विकास दुबे हूं, कानपुर वाला। इसके बाद पुलिस उसे पहले महाकाल थाना, पुलिस कंट्रोल रूम, नरवर थाना और फिर पुलिस ट्रेनिंग सेंटर लेकर गई, जहां उससे करीब 2 घंटे तक पूछताछ की गई। इसी बीच खबर आ रही है कि विकास की पत्नी रीचा, उसके बेटे और नौकर को लखनऊ में हिरासत में ले लिया गया था। इससे पहले बुधवार देर रात विकास दुबे के एक और करीबी प्रभात मिश्रा को मारा गया था। प्रभात को पुलिस ने बुधवार को फरीदाबाद से गिरफ्तार किया था। यूपी पुलिस उसे ट्रांजिट रिमांड पर कानपुर ले जा रही थी। रास्ते में प्रभात ने भागने की कोशिश की। उसने पुलिस की पिस्टल छीनकर फायरिंग कर दी। पुलिस की जवाबी कार्यवाही में प्रभात मारा गया।
गिरफ्तारी के 21 घंटे के बाद विकास मारा गया। आपको बताते हैं कि किस तरह से विकास की गिरफ्तारी व एनकाउंटर हुआ। गुरुवार 9 जुलाई सुबह 9 बजे विकास उज्जैन में गिरफ्तार हुआ। शाम 7 बजे यूपी एसटीएफ की टीम को विकास को सौंपा गया। रात 8 बजे एसटीएफ की टीम कानपुर के लिए रवाना हुई। शुक्रवार 10 जुलाई शुक्रवार 10 जुलाई देर रात सवा तीन बजे एसटीएफ की टीम झांसी पहुंची। कुछ देर बाद कानपुर के लिए रवाना हुई। सुबह सवा छह बजे काफिले ने कानपुर देहात बॉर्डर रायपुर से शहर में एंट्री की। सुबह साढ़े छह बजे एसटीएफ की गाड़ी पलटी, तभी विकास दुबे ने भागने की कोशिश की। फायरिंग शुरू हुई, विकास जख्मी हो गया। सुबह सात बजकर दस मिनट पर एसटीएफ विकास को हैटलट अस्पताल लेकर पहुंची। सुबह सात बजकर पचपन मिनट पर विकास को मृत घोषित कर दिया गया। महाकाल के शरण में जाने तक से अब मौत के घाट उतरने तक पिछले 24 घंटे में क्या हुआ? विकास दुबे को आखिरी बार फरीदाबाद में देखा गया था। पुलिस उसे तलाश रही थी। इसी बीच गुरुवार को सुबह अचानक विकास दुबे मध्य प्रदेश के उज्जैन पहुंचा, जहां वो महाकाल मंदिर में दर्शन करने गया। सुबह करीब साढ़े सात बजे विकास दुबे महाकाल मंदिर गया। वहां उसने मंदिर में दर्शन किए। इसी दौरान किसी दुकान वाले ने उसे पहचाना और वहां गार्ड को सूचित किया। गार्ड ने विकास दुबे को पकड़ा। इतनी ही देर में स्थानीय पुलिस वहां आ गई। विकास दुबे यहां मंदिर के बाहर अपना नाम चिल्लाता रहा। जब पुलिस उसे गाड़ी में बिठाकर ले जा रही थी तब गैंगस्टर चिल्लाया, मैं विकास दुबे हूं, कानपुर वाला, इन्होंने मुझे पकड़ लिया है। विकास दुबे को अज्ञात जगह पर ले जाया गया। वहां उससे पूछताछ हुई। उसने बताया कि वह कानपुर गोलीकांड के बाद पुलिस वालों की लाश को जलाना चाहता था, लेकिन वक्त नहीं मिला। चौबेपुर थाने के अलावा कुछ और थाने भी उसकी मदद कर रहे थे। विकास दुबे एनकाउंटर में मारा गया। एसटीएफ ने कानपुर में उसे ढेर कर दिया। इधर लखनऊ में विकास दुबे की पत्नी को हिरासत में ले लिया गया, पूछताछ के लिए कानपुर लाया गया। शाम होते होते यूपी एसटीएफ की टीम उज्जैन पहुंची और ट्रांजिट के लिए उसे कानपुर लाया गया। शाम को एसटीएफ की टीम कानपुर के लिए रवाना हुई। शुक्रवार सुबह करीब साढ़े छह बजे यूपी एसटीएफ के काफिले के एक्सीडेंट की खबर आई। तेज रफ्तार गाड़ी अचानक पलट गई, जिसके बाद विकास दुबे ने वहां से भागने की कोशिश की। पुलिस के मुताबिक विकास दुबे ने हथियार छीने और इस दौरान मुठभेड़ हुई और विकास दुबे मारा गया। आपको बता दें कि कानपुर गोली कांड में आठ पुलिसकर्मी शहीद हो गए थे। उस कांड में शामिल करीब विकास दुबे समेत छह अपराधी अब तक एनकाउंटर में ढेर किए जा चुके हैं।
वहीं बताते चले कि नेताओं ने भी सवाल खड़े करने शुरू कर दिए हैं। दरअसल ये कार नहीं पलटी है, राज खुलने से सरकार पलटने से बचाई गई है। जिसका शक था वह हो गया। विकास दुबे का किन किन राजनीतिक लोगों से, पुलिस व अन्य शासकीय अधिकारियों से उसका संपर्क था, अब उजागर नहीं हो पाएगा। पिछले तीन चार दिनों में विकास दुबे के दो अन्य साथियों का भी एनकाउंटर हुआ है, लेकिन तीनों एनकाउंटर का पैटर्न एक समान क्यों है? वहीं प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि कल जब उज्जैन में विकास गिरफ्तार हुआ था तो भी कुछ लोग सवाल उठा रहे थे, एनकाउंटर के बाद भी लोग सवाल उठा रहे हैं। मध्य प्रदेश पुलिस विकास को उत्तर प्रदेश की सीमा तक सुरक्षित छोड़कर आई थी। ऐसे में विकास दुबे एनकाउंटर पर विपक्ष कई सवाल खड़े कर रहा है।
वेपन छीनने की कोशिश की, भागा। उस दौरान पुलिस ने भी रिटेलिएटरी फायर किया है और उसमें घायल हुआ, जो बाद में हॉस्पिटल में ले जाया गया और वहाँ उसको डेड घोषित किया गया है। इसके बारे में ऑफिशियल वर्जन जब आएगा तो मुख्यालय के द्वारा रिलीज किया जाएगा।
सर, बयान में क्या कबूला था अभी तक कुछ बातें निकल के आई हैं?
अभी एक वही चीज़ है, अभी तो रास्ते में आ ही रहा था, अब यहाँ पूछताछ कहाँ हुई थी, पूछताछ के बाद अभी इसके बारे में ऑफिशियल बयान जारी किया जाएगा।
एक्सीडेंट में क्या लापरवाही रही, क्या इन चीजों को भी देखा जा रहा है?
ये अभी जब ऑफिशियल वर्जन जारी किया जाएगा उसमें सभी चीजें रहेंगी।
सर, जिन पुलिसकर्मियों को गिरफ्तार किया गया है क्या उन पर भी कार्रवाई की जाएगी? कुछ बातें निकल के आई हैं अभी?
अभी ये तो विवेचना का प्रश्न है, इसको देखा जाएगा, इसको देखा जाएगा, विवेचना में जो तथ्य आएंगे वो देखेंगे, ठीक है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.